नमस्कार मित्रों, मैं आलोक पंडित आप सबका स्वागत करता हूँ 2 अप्रैल 2022 की करंट अफेयर्स की क्लास में। जी हाँ साथियों, एकमात्र ऐसी क्लास जहाँ आपको मिलती है बिना किसी भौकाल के अचूक मारक सामग्री। जी हाँ साथियों, इस मारक सामग्री का इस्तेमाल करके आप विभिन्न परीक्षाओं में पूछे जाने वाले करंट अफेयर्स के सवालों को चुन चुन के मारेंगे। फिर चाहे आप स्टेट पीसीएस की तैयारी कर रहे हों या फिर किसी महत्वपूर्ण एक दिवसीय परीक्षा की, चाहे railway हो, चाहे बैंकिंग हो या फिर ssc हो। देख लेते हैं महत्वपूर्ण खबरों को। शिव कुमार स्वामी चर्चा में क्यों है मित्रों? क्योंकि इनकी 115वीं जयंती मनाई गई और इस जयंती को मनाने के दौरान जो समारोह हुआ उसका उद्घाटन अमित शाह जी ने किया है। एएस बोले तो अमित शाह जी ने। साथियों, ये भारत के गृह मंत्री हैं और साथ ही साथ सहकारिता मंत्री भी हैं, याद रखना है। कहाँ इस समारोह का आयोजन हुआ? तो याद रखना है कर्नाटका में आयोजन हुआ। कर्नाटक बोले तो के एन टी। कौन है शिव कुमार स्वामी? अगला सवाल पूछा जा सकता है। तो सिद्ध गंगा मठ, आपसे ये भी पूछा जा सकता है कि सिद्ध गंगा मठ कहाँ स्थित है और शिव कुमार स्वामी कौन है? तो सिद्ध गंगा मठ के प्रमुख हैं ये थे साथियों। 2019 में इनका निधन हो गया है। सिद्ध गंगा मठ के प्रमुख थे। और ये सिद्ध गंगा मठ किस संप्रदाय से संबंधित है? तो लिंगायत संप्रदाय से संबंधित है साथियों। लिंगायत संप्रदाय दक्षिण भारत का ऐसा संप्रदाय है जो शिवलिंग को धारण करता है और भगवान शिव में आस्था रखता है। जी हाँ साथियों, ये स्वयं को अलग धर्म घोषित करने की मांग करता है। क्यों साथियों? क्योंकि ये स्वयं को हिंदू धर्म से अलग बताता है, क्योंकि ये मूर्ति पूजा का विरोध करता है, पाखंड का विरोध करता है, अन्य जो दिखावटी आडंबर हैं उन सब का विरोध करता है, चाहे वो जाति प्रथा हो या फिर ऊंच नीच के आधार पर भेदभाव ही क्यों ना हो। बाकिंग गार्ड की संज्ञा शिव कुमार स्वामी को दी जाती है, मतलब टहलने फिरने वाले भगवान, बाकिंग गार्ड। अगली खबर, एस राजू चर्चा में क्यों है? क्योंकि भारतीय भूवैज्ञानिक सर्वेक्षण का महानिदेशक इनको नियुक्त किया गया है। जी हाँ साथियों, जियोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया कार्य क्या होता है इसका? जियोग्राफिकल सर्वे ऑफ इंडिया का, जैसा कि नाम से विदित है सर्वे, तो ये सर्वेक्षण करता है। किसका? या तो भूगर्भ का, भूगर्भ का करता है या फिर उसकी सतह का करता है। हेडक्वार्टर इसका कोलकाता में स्थित है, के के टी अर्थात कोलकाता। समझिएगा किसके अधीन कार्य करता है? तो खान मंत्रालय के अधीन कार्य करता है। कंफ्यूज नहीं होना है, संस्कृति मंत्रालय के अधीन नहीं कार्य करता है, ना ही पृथ्वी एवं विज्ञान मंत्रालय के अधीन कार्य करता है। आपको उलझाने के लिए विकल्प में दिया जा सकता है कि भारतीय भूवैज्ञानिक सर्वेक्षण क्या पृथ्वी एवं विज्ञान मंत्रालय के अधीन कार्य करता है, तो संभवतः आप हाँ करके आएंगे। क्यों? क्योंकि वहाँ पृथ्वी लगा है। तो एकदम कंफ्यूज नहीं होना है, खान मंत्रालय के अधीन कार्य करता है। भूवैज्ञानिक विरासत स्थल साथियों जीएसआई से ही संबंधित एक और प्रश्न है, इसलिए ये और भी महत्वपूर्ण हो जाता है। दो सवाल बने हैं एकदम। चर्चा में क्यों है साथियों? क्योंकि दो स्थलों की खोज की गई है, तो टोटल मिलाकर चौंतीस स्थल हो गए हैं। अब किसने खोज की है भूवैज्ञानिक विरासत स्थलों की? तो वही जियोग्राफिकल सर्वे ऑफ इंडिया। साथियों मैं थोड़ा सा कंफ्यूज हूँ, जियोग्राफिकल है कि जियोलॉजिकल है, देख लेंगे इसको। कहाँ साथियों इन स्थलों की खोज की गई है? तो एक तो सिक्किम में और दूसरा हिमाचल प्रदेश, एचपी अर्थात हिमाचल प्रदेश और एसकेएम अर्थात सिक्किम। तो दो विरासत स्थलों की खोज की गई है। कार्य क्या है, क्या होते हैं ये भूवैज्ञानिक विरासत स्थल, इनका कार्य क्या होता है? साथियों पृथ्वी संरचना के बारे में इन स्थलों से सूचनाएं मिलती हैं। अन्य स्थलों की अपेक्षा साथियों इन स्थलों से ऐसी सूचनाएं प्राप्त होती हैं जिनके आधार पर यह अनुमान लगाया जा सकता है कि पृथ्वी की संरचना कैसी है, उसका निर्माण किन-किन घटकों से मिलकर हुआ है, अर्थात उसकी सतह और उसके भूगर्भ का अध्ययन किया जाता है इन स्थलों पर, आसान हो जाता है। तो ऐसे स्थल टोटल वर्तमान में चौंतीस हो गए हैं। एक सवाल और पूछा जा सकता है कि भारत का पहला जियो पार्क, जी हाँ साथियों, ये जबलपुर में स्थित है, जबलपुर मध्य प्रदेश में स्थित है। जहाँ तक मैं ठीक हूँ जियोलॉजिकल ही होगा, देख लेंगे साथियों, ऐसी कोई महत्वपूर्ण बात नहीं है। जो सार है इसका प्रश्न का वो यही है साथियों, कितने स्थल हो गए हैं वर्तमान में, कितने खोजे गए हैं, किसने खोजे हैं और कहाँ खोजे गए हैं, बस इतना याद रखना है। हमको एग्जाम ही तो क्वालिफाई करना है।
जी हाँ साथियों, एकमात्र ऐसी क्लास जहाँ आपको बिना भौकाल के मिलती है अचूक मारक सामग्री। इसको परख के देखिएगा साथियों। अभी हाल ही में ये जो परीक्षा होने वाली है ukpsc की, हालांकि अभी हमने तकरीबन एक महीने का ही करंट अफेयर्स कवर किया होगा। और साथियों कल से जो है मैं करंट अफेयर्स के क्षेत्र में दिग्गज पत्रिका घटनासार का निचोड़ लेके आऊँगा। जी हाँ साथियों, जो महत्वपूर्ण पत्रिकाएं हैं उनका सहारा लेके हम इस बार करंट अफेयर्स को चुन चुन के मारेंगे। साथियों हमारे चैनल को अभी एक ही महीना हुआ है, तो ऐसे में जो पिछला करंट है उसको एकदम डिटेल में कवर करना थोड़ा कठिन काम हो जा रहा है, तो ऐसे में हम इन पत्रिकाओं का सहारा लेंगे। तो कल से तैयार रहिए, आपको घटनासार का सार मिलेगा। और जैसा कि हम पहले भी बता चुके हैं कि ये जो समय चल रहा है करंट अफेयर का, बेहद ही संवेदनशील समय है साथियों। ukpsc की तो बात मैं नहीं कर रहा हूं क्योंकि उसका एग्जाम पहले है। bpsc हो गया, ukpsc हो गया और लेखपाल हो गया। उनमें साथियों जहां से हम लोगों ने शुरू किया है फरवरी से लेकर और जब तक परीक्षा होगी तब तक का करंट अफेयर्स दावे के साथ कह सकता हूं कि 70 से 80% फंसेगा आपका। और पीछे वाला भी मैं अब निचोड़ के रूप में आपको उपलब्ध कराऊंगा। तो हमारी स्ट्रेटजी ये रहेगी कि हम 100 में 100 करके आएंगे करंट अफेयर्स। एकदम तो नहीं किया जा सकता, लेकिन 35 में से 33, 30 क्वेश्चन किए जा सकते हैं। बहुत तगड़ी भूमिका निभाता है साथियों करंट अफेयर्स, याद रखिएगा तीनों परीक्षाओं में, फिर चाहे वो bpsc हो, चाहे लेखपाल हो, चाहे ukpsc हो। कोंडोर्स क्या है साथियों? हवाई क्षेत्र, मतलब हवाई युद्ध क्षेत्र में दक्ष एक टुकड़ी है साथियों। किसकी है? ये नौसेना की ही टुकड़ी है साथियों। नौसेना के ही जवानों को साथियों हवाई क्षेत्र से संबंधित युद्ध कौशल से उनको लैस किया जाता है। तो इस टुकड़ी का नाम क्या है? इंडियन नेवल एयर स्क्वाड्रन 316। याद नहीं रखना है, केवल इतना याद रख लेना है, I N A S 316। क्या किया गया है साथियों? इसको नौसेना में शामिल किया गया है, इसीलिए ये चर्चा में रहा है। लाभ क्या होगा साथियों? इससे नौसेना की शक्ति और बढ़ जाएगी, वो और अधिक दक्ष और समर्थ हो जाएगी। जी हाँ साथियों, अभी केवल वो जहाज़ों का इस्तेमाल करके ही समुद्र में जो संकट उत्पन्न होते थे, विदेशों से हमारे लिए जो चुनौतियाँ उत्पन्न होती थीं लड़ने लड़ाने की, तो केवल जहाज़ों का इस्तेमाल करती थी। लेकिन अब ये जो टुकड़ी है वो हवाई क्षेत्र में भी दक्ष हो जाएगी। तो ये अब समुद्री क्षेत्र में शिप से तो मार करेगी ही करेगी, जहाज़ों से तो मारेगी ही मारेगी, अब उड़ के भी मारेगी। तो इससे जो है नौसेना का शक्ति विस्तार होगा। बात करते हैं कोंडोर्स की साथियों, तो ये एक पक्षी है जो विशाल पक्षी है और इसके बड़े पंख होते हैं, उसी के नाम पर इसको कोंडोर्स नाम दिया गया है। कंफ्यूज नहीं होना है, याद रखना है कोंडोर्स क्या है, पक्षी है और पक्षी हवा में उड़ता है, तो ये हवाई क्षेत्र से ही संबंधित नौसेना की टुकड़ी है। रैंप चर्चा में क्यों है? क्योंकि कैबिनेट ने मंजूरी दे दी है साथियों इसको। इसकी घोषणा बजट 2022-23 में हुई थी। लगभग 6000 करोड़ रुपए का इसके लिए प्रावधान किया गया है। कुछ और पॉइंट में है, लेकिन मोटा माटी फिगर यही है। क्या है फुल फॉर्म इसकी? Rising and accelerating MSMEs performance. जी हाँ साथियों, एमएसएमईज की फुल फॉर्म क्या होती है? Micro small and medium enterprises, सूक्ष्म लघु एवं मध्यम उद्योग। जी हाँ साथियों, छोटे छोटे उद्योग हो गए हैं जिनमें कम श्रमिकों की आवश्यकता पड़ती है, कम पूंजी की आवश्यकता पड़ती है और कम दक्षता की आवश्यकता पड़ती है। तो ये क्षेत्र एमएसएमईज कहलाते हैं साथियों। ये एक रोजगार का बड़ा हिस्सा सृजन करते हैं भारत में, तकरीबन 80 से 90 परसेंट रोजगारों का सृजन करते हैं ये। तो साथियों, कोरोना काल में इनकी स्थिति गड़बड़ा गई, अन्य उद्योगों की तरह ये इतने मजबूत तो थे नहीं कि मार को झेल जाते, तो भाई इनकी जो स्थिति थी वो अस्त व्यस्त हो गई, एक तरह से चरमरा गई। तो उसी के लिए, उसी स्थिति को सुदृढ़ करने के लिए सरकार रैंप लेके आई है। क्या करेगी साथियों, इसके द्वारा इनके लिए वित्तीय पहुंच सुनिश्चित करवाएगी, अर्थात इनके लिए ऋण जो है वो सरल किया जाएगा, बुनियादी संरचना को मजबूत किया जाएगा ताकि इनके लिए जो व्यापार करना है वो आसान हो जाए। अन्य जो क्लियरेंस से संबंधित जो चुनौतियां या फिर शर्तें हैं उनको सरल किया जाएगा। एक तरह से कहा जाए तो इनको बूस्ट किया जाएगा सरकार के द्वारा रैंप स्कीम के थ्रू। बस इतना सा है, ज़्यादा विस्तार से बता दिया। केवल इतना ही याद रखिएगा कि इनका उत्थान, एमएसएमईज का उत्थान करने के लिए रैंप स्कीम लाई गई है। स्पोर्ट डिजिटल एक्सपीरियंस सेंटर समझौता हुआ है साथियों एमएनपी अर्थात मणिपुर और सैमसंग के बीच। सैमसंग दक्षिण कोरिया की कंपनी है साथियों, और दक्षिण कोरिया की राजधानी सियोल, सियोल है। और साथियों जो 38 डिग्री अक्षांश रेखा है वो उत्तरी कोरिया और दक्षिण कोरिया को विभाजित करती है, याद रखना है साथियों। और मणिपुर की राजधानी इम्फाल है और हाल ही में यहाँ पर चुनाव हुए हैं और उस चुनाव में विधानसभा की सीटें कितनी हैं? 60। मुख्यमंत्री बीरेन सिंह मुख्यमंत्री नियुक्त किए गए यहाँ के। और साथियों राज्यपाल यहाँ के एल गणेशन यहाँ के राज्यपाल हैं, याद कर लेना है इनको। एल गणेशन यहाँ के राज्यपाल हैं। मीरा और मैरी कौन है? तो मीरा मीराबाई चानू जी हैं। और चानू ने क्या जीता? चानू ने चांदी जीता। कहाँ? टोक्यो ओलंपिक में। मैरी कॉम साथियों किससे संबंधित हैं? बॉक्सिंग से साथियों। ये छह बार की चैंपियन रह चुकी हैं साथियों बॉक्सिंग की। और मीरा भारोत्तोलन से संबंधित हैं। दोनों मणिपुर की हैं खिलाड़ी, याद रखना है। तो कहाँ साथियों ये सेंटर खोला जाएगा? तो मणिपुर में खोला जाएगा। उद्देश्य क्या है इसका? स्पोर्ट के क्षेत्र में डिजिटलीकरण या फिर डिजिटलाइजेशन की क्रिया को बढ़ावा देना। क्यों खोला गया है साथियों? क्योंकि यहीं पर राष्ट्रीय खेल विश्वविद्यालय स्थापित किया गया है, पहला देश का। कहाँ पर? मणिपुर में। अगली खबर, महर्षि चरक शपथ चर्चा में क्यों है? क्योंकि राष्ट्रीय चिकित्सा आयोग ने इसकी घोषणा की है। मेडिकल मेडिकल जो छात्र हैं, मेडिकल क्षेत्र के जो छात्र हैं, तैयारी करते हैं, डॉक्टर बनने के बाद इनको एक शपथ ग्रहण करनी रहती है। पहले ये शपथ साथियों हिप्पोक्रेटस की शपथ ग्रहण करते थे, लेकिन अब जो है साथियों हिप्पोक्रेटस की नहीं, हिप्पोक्रेटस के द्वारा दी गई शपथ को ग्रहण करते थे। लेकिन अब जो है साथियों महर्षि चरक की शपथ को ग्रहण करेंगे। जी हाँ साथियों, चरक को भारतीय, भारत में आयुर्वेद का जनक कहा जाता है। बात करते हैं राष्ट्रीय चिकित्सा आयोग की, तो इसका गठन राष्ट्रीय चिकित्सा आयोग अधिनियम 2019 के माध्यम से हुआ। और कब हुआ साथियों? 2020 में। तो एक्ट बना 2019 में, गठन हुआ 2020 में। और इसके चेयरमैन हैं एस सी शर्मा, सुरेश चंद्र शर्मा। तो अब ये जो शपथ आएगी साथियों, किसके स्थान पर शपथ आएगी? तो पहले हिप्पोक्रेटस के द्वारा दी गई शपथ को ग्रहण करते थे। हिप्पोक्रेटस कौन था? यूनानी चिकित्सक था साथियों। तो अब हम किसकी शपथ ग्रहण करेंगे, किसके द्वारा दी गई शपथ को ग्रहण करेंगे हमारे डॉक्टर? तो महर्षि चरक के द्वारा दी गई शपथ को। क्या होगा इस शपथ में? अच्छा इलाज करने की जिम्मेदारी होगी, नैतिक जिम्मेदारी डॉक्टर की। और जो मरीज होगा, जो रोगी होगा, उसकी गोपनीयता को भी बरकरार रखने की जिम्मेदारी होगी डॉक्टर की। जी हाँ साथियों, ये सब हम शपथ जो थे अभी तक विदेशी चिकित्सक के द्वारा दी गई ग्रहण करते रहे हैं, और अब जो है हम अपने जो चिकित्सक हैं चरक जी, इनके द्वारा दी गई शपथ को ग्रहण करेंगे। तो इससे क्या होगा, जो हमारी संस्कृति थी उसका संरक्षण बढ़ेगा और कहीं ना कहीं वो मजबूत भी होगी। अच्छा कदम है साथियों सरकार का।
और शल्य चिकित्सा का जनक साथियों किसे कहा जाता है? सुश्रुत को। शीर्ष सब्जी उत्पादक, हाल ही में रिपोर्ट जारी की है सरकार ने 2021-22 के दौरान प्रथम स्थान पर सब्जी के उत्पादन में उत्तर प्रदेश रहा है और द्वितीय स्थान पर पश्चिम बंगाल रहा है, वेस्ट बंगाल। जी हाँ साथियों, इससे पहले स्थिति विपरीत थी। इससे पहले पश्चिम बंगाल प्रथम पर था और यूपी द्वितीय पर था। बात करते हैं वैश्विक स्तर पर, तो प्रथम स्थान साथियों चाइना का है और द्वितीय स्थान हमारा प्यारे भारत का है। Yangtze river three gorges one, महत्वपूर्ण है साथियों सवाल। क्या है ये? दुनिया का सबसे बड़ा 100% विद्युत चलित जहाज है ये। जी हाँ साथियों, यांगत्ज़ी रिवर की बात करते हैं तो ये चाइना की सबसे लंबी नदी है। ये जहाज है किसका? चाइना का है साथियों। चर्चा में क्यों है? क्योंकि इसका इसी नदी में ट्रायल पूर्ण हो गया, कंप्लीट ट्रायल हो गया इसका। तो ये दुनिया का सबसे बड़ा 100% विद्युत चलित या फिर इलेक्ट्रिक जहाज है। अगली खबर, कोंकण railway चर्चा में क्यों है? क्योंकि साथियों इसने अपना 100% विद्युतीकरण कर लिया है। किसके अधीन है ये? भारतीय railway के अधीन है। कोंकण railway कॉरपोरेशन इसकी देखभाल करता है। और ये railway है किसके अधीन? भारतीय railway के अधीन है। ये मत सोचना कि प्राइवेट है। इसका विस्तार कहाँ से कहाँ तक है? गोवा से लेकर महाराष्ट्र के बीच का क्षेत्र ये कवर करती है कोंकण railway. साथियों पहाड़ी क्षेत्रों के बीच से, दुर्गम इलाकों के बीच से होते हुए जाती है ये railway. कहाँ से कहाँ तक है साथियों? रोहा, जो कि महाराष्ट्र में है, रोहा से मंगलौर, बीच में गोवा भी पड़ता है, तो महाराष्ट्र से कर्नाटक तक इसका विस्तार है। बात करते हैं भारतीय रेल का साथियों, लक्ष्य क्या है कि ब्रॉड गेज नेटवर्क, मतलब बड़ी लाइनें, उनका विद्युतीकरण करना 100%। कब तक साथियों लक्ष्य रखा है? 2023 तक। ये याद रखना है साथियों, समीक्षा अधिकारी या फिर किसी और परीक्षा में पिछले वर्ष पूछा गया था ये। और बात करते हैं रेल मंत्री की, तो वर्तमान में कौन है? अश्विनी वैष्णव जी हमारे रेल मंत्री हैं। चैत्र माह चर्चा में क्यों है साथियों? एक अप्रैल को इसकी शुरुआत हुई है, दो अप्रैल को साथियों। शुक्ल पक्ष का पहला दिन, जिसको पर, पड़वा भी कहते हैं, कहीं कहीं परवा कहा जाता है, कहीं कहीं पड़वा भी कहा जाता है। जी हाँ साथियों, ये हिंदू हिंदी नववर्ष के रूप में अलग अलग राज्यों में अलग अलग नामों से मनाया जाता है। तो इसी दिन चैत्र जो नवरात्रि है उनकी शुरुआत होती है। क्या होता है इसमें? माँ दुर्गा के नौ रूपों की पूजा की जाती है। जो नवरात्रि का अंतिम दिन होता है वो रामनवमी के रूप में मनाया जाता है। और रामनवमी बोले तो भगवान श्री राम का हैप्पी बर्थडे। फिर अगला है उगादी। ये कर्नाटका और दक्षिण भारत में मनाया जाने वाला त्यौहार है। क्या होता है साथियों, आम के पत्ते जो दरवाजे वगैरह हैं वहाँ पर आम के पत्तों पत, पत्तों का इस्तेमाल करके <coughs> सजावट की जाती है। गुड़ी पड़वा ये महत्वपूर्ण है, ये पूछा भी जाता है ज़्यादा। इसको साथियों महाराष्ट्र में मनाया जाता है, महाराष्ट्र में। गुड़ी का मतलब ब्रह्मा जी से होता है और ऐसा माना जाता है कि ब्रह्मा जी ने सृष्टि का निर्माण इसी दिन किया जा किया था। गुड़ी का मतलब ब्रह्मा नहीं साथियों, झंडा होता है। तो झंडा फहराते हैं लोग, ऊंचा ऊंचा झंडा लगाते हैं और जो ब्रह्मा जी को संबोधित करता है। तो सृष्टि के निर्माण से संबंधित है ये गुड़ी पड़वा। कुल मिला के नववर्ष की ही शुरुआत है। अब राज्य उसको किस तरह से लेते हैं ये उनका अपना अपना अलग मत है। नवरेह ये बहुत ही इम्पोर्टेंट हो जाता है। क्यों? क्योंकि ये जम्मू कश्मीर में मनाया जाता है और किसके द्वारा? कश्मीरी पंडित मनाते हैं इसको। अखरोट बांट बांट कर और चावल और जो छोटे छोटे कुछ और वहाँ के स्थानीय जो खाद्य पदार्थ हैं उनको बांट बूट कर मनाते हैं। चेटी चंड ये सिंधी समुदाय साथियों पश्चिमी क्षेत्र में भारत के सिंध सिंध क्षेत्र में सिंधी समुदाय इसको मनाता है। इसे झूलेलाल जयंती के नाम से भी मनाते हैं। झूलेलाल जयंती साथियों किसकी जयंती है? उदरोलाल। उदरोलाल कौन है? ये जो सिंधी समुदाय है इसके साथियों ये इष्ट देव हैं उदरोलाल। और इनका जो जो पॉपुलर नाम है या फिर उपनाम वो झूलेलाल है। तो चेटी चंड, चेटी मतलब चैती मतलब चैत्र की शुरुआत और चंड मतलब चंद्रमा। जी हाँ साथियों, चैत्र माह का पहला दिन शुक्ल पक्ष का अर्थात पहली बार चंद्रमा दिखाई देता है, तो चैती का चंद्रमा चेटी चंड। साजिबू चेरोबा एमएनपी अर्थात मणिपुर में मनाया जाता है साथियों। किस लिए मनाया जाता है? पारंपरिक पारिवारिक संबंधों को मजबूत करने के लिए। जी हाँ साथियों, वर्तमान में हम देखते हैं कि सोशल मीडिया ने पूरे विश्व को एक करने का प्रयास किया है, कर रही है प्रयास एक करने का। लेकिन साथियों उसने जितनी दूरी पूरे विश्व को एक करने में तय की है, उससे ज़्यादा दूरियाँ अब परिवार के सदस्यों के बीच हो गई हैं। तो कहीं ना कहीं साथियों, मणिपुर के द्वारा ऐसे किसी त्यौहार को मनाया जाना जिसमें पारिवारिक संबंधों में मजबूता, मजबूती आती हो, तो ये काफ़ी अतुलनीय है और हमारी संस्कृति को मजबूत करने की दिशा में उठाया गया महत्वपूर्ण कदम है। जी हाँ साथियों, सोशल मीडिया से क्या है साथियों, हजारों किलोमीटर दूर व्यक्ति आपका फ्रेंड हो जा रहा है और बगल में बैठा व्यक्ति आप उसकी उपेक्षा कर देते हैं, बातचीत भी नहीं करते हैं, और जो हजारों किलोमीटर दूर है उससे आप टकाटक करे जा रहे हैं चैटिंग, तो पारिवारिक संबंध कमज़ोर हो रहे हैं ना। अब वो जो कल्चर था पहले, जो बच्चे जो हैं वो माता पिता के पास बैठते थे, कुछ अपनी सुनाते थे, कुछ उनकी सुनते थे, तो इससे क्या होता था, मूल्यों का मजबूतीकरण होता था। लेकिन अब ये परंपरा धीरे धीरे ख़त्म हो रही है। घर में ही <laughs> कई देश बन गए हैं, अपना अपना कोना पकड़ के लोग बैठ जाते हैं मोबाइल लेकर। खैर साथियों, आज के लिए इतना ही, और संभवतः मैं आज ही आपके लिए जो घटना सार है दिग्गज पत्रिका करंट अफेयर्स की, उसका सार लेके आऊँगा। जी हाँ साथियों, आप एकदम मेहनत करते रहिए, मैं आपसे ज़्यादा मेहनत करने के लिए तैयार हूँ और एकदम करंट मारक मिलेगा आपके लिए। धन्यवाद साथियों, अपना और अपनों का ख्याल रखिए, प्रेम और स्नेह बनाए रखिए।